हेल्दी, टेस्टी और कम तेल में बनाऊवा नाश्टा खाना हो तो इस रेसिफिक को जरूर ट्राइ करें हेलो फ्रेंज, वेल्कम टू बीनाज कीचेन आज जम बनाएगे ऐसा नाश्टा जिसे कि आप कभी भी बना के खा सकते हैं और यह बहुत ही कम ओयल में बन के तयार होता है और यह बहुत जादा हेल्दी भी होगा फ्रेंज, इसके लिए यहाँ पे मैंने एक कप पानी ले लिया है इसमें हमने थोड़ा सा नमक, एक चमच ओयल डाल लिया है अब हमें इसे अच्छी तरह से गरम कर लेना है पानी अब देख सकते हैं अच्छी तरह से गरम हो चुगा है तो हमने यहाँ पे एक कप पानी कर यूज किया है तो इसमें हम डाल लेते एक कप चावल का आठा तो जितना पानी ही होगा उतना ही हम इसमें चावल का आठा डालेंगे अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं गैस को हम बंद कर लेते हैं इसे अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है अब हम इसे पांच मिनट के लिए ढग करके रग देते हैं ताकि जो चावल का अट्या है वो अच्छी तरह से पाने को एब्सॉब कर ले और ये अच्छी तरह से फूल जाए पांच मुट के बाद हमने धक्कन को अटा लिया है हलका सही ठंडा हो चुका है हाथ में हम थोड़ा ओईल लगा लेंगे और इसे मसलते वे इसका आटा को गूत लेते हैं तो इस तरह से हम अच्छी तरह से मसलते वे इसे गूतेंगे ताकि इसका जो डो है बिलकुल अच्छा चिकना सा बनके तयार हो अगर ये डो आपके हाथ में जाना चिपक रहा है तो हाथ में थोड़ा सा ओईल लगाए और उसके बाद इसे अच्छी तरह से गूत ले तो इ रर्भिंत इसरा से सब्रॉब है औह चोड़ा सा बना राख इसमें से डोलेंगे और इस तरह से बिल्कुल चोड़ा सा बॉल बना लेते यह देखें इस तरह से कि इसी तरह से हम बाकि को वी नाश्ते को बना के तैयार कर लेते हैं All right इसे steam करने के लिए हमने कढ़ाई में पानी को गरम करने के लिए रख दिया है जब पानी अच्छी तरह से boil होने लगे तब हम इसे कढ़ाई में इस तरह से रख लेते हैं अब हम इसे ढग देंगे और इसे 10 मिनट के लिए हम पकने के लिए छोड़ देते हैं तो 10 मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे फ्रेंस 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं यह है जो हमारा बॉल्स बन के तैयार हुआ है बिल्कुल अच्छा तरह से यह पक चुका है तो इसे अब हम ठंडा होने के लिए रखेंगे जब भी पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इसमें तड़का लगाएंगे यह देखे फ्रेंस बॉल्स जो है बहुत ही जादा स्पॉंजी सी बनी है और वो बिल्कुल अच्छी थी है यह ठंडी हो चुकी है तड़का लगाने के लिए हमने यहां थोड़ा सा ओईल गरम किया है इसमें हम डाल लेते हैं आधा छोटा चमच राई चार से पांच कड़ी पतर डालेंगे और इसमें एक कटीवी हर्टमिज डाल लेते हैं अब हमने जो बॉस बनाया था इसमें हम डाल लेते हैं और आप इसमें थोड़ा सा नमक भी डाल सकते हैं आप हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं फ्रेंज आप इस नाश्टे को किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं किसी भी tasty चटपती सी चटनी के साथ यह बहुत ही अच्छी लगेगी या तो gravy वाली सबजी के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं तो यह बिल्कुल अच्छी तरह से तयार हो चुकी है इसमें हम ढालेंगे धनिया का पत्ता तो यह बिल्कु जटपट से बनने वाली रेसिपी हमारी तयार हो चुकी है इसे हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और यह हमारा बहुत ही टेस्टी सा नाश्टा बनके तयार हो चुका है तो इसे अब हम सर्व कर लेते हैं तो यह बहुत ही कम और में बनके तयार होने वाला यह नाश्टा हमारा बनके तयार हो चुका है आपको अगर यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें मेरे चानल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन जरूर दबाएं मिलते ही नेक्स वीडियो पर किसी नही रेसिपी के साथ तिल देन बाव बाई